इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले हैं GST registration for the proprietorship firm. जी हाँ, एक अगर आप Proprietorship firm स्टार्ट कर रहे हो उसके लिए आपको जीएसटी अप्लाई करना है, किन डॉक्यूमेंट्स की आपको रिक्वायरमेंट रहेगी, लाइव स्टेप बाय स्टेप पूरा वीडियो होगा, कैसे आपको एआरएन जो है जनरेट करना है, किन किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, डिफरेंस क्या होता है ब्रांड नेम के बीच में, लीगल नेम के बीच में। तो गाइस ये सारी आपको जानकारी मिलने वाली है इस वीडियो के अंदर, तो पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर देखिएगा। वीडियो को गाइस शुरू करने से पहले बताना चाहूंगा MyOnlineCA के लविंग सब्सक्राइबर्स के लिए, अगर आप लोग हमसे जीएसटी की कंसल्टेंसी या फिर सर्विस लेना चाहते हैं वो भी बहुत ही डिस्काउंटेड कॉस्ट के ऊपर, तो लिंक मैंने आप लोगों को सिंपली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। तो देखिए गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं कि किन किन डॉक्यूमेंट्स की आपको रिक्वायरमेंट रहेगी। तो देखिए जो भी प्रोप्राइटर है यानी जो भी इंडिविजुअल पर्सन है उसका आपको पैन कार्ड चाहिए होगा, आधार कार्ड नंबर चाहिए होगा, साथ में गाइस आपको एक पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ भी चाहिए होगा। आप सिंपली अपनी एक सेल्फी भी खींच सकते हैं। ध्यान रखिएगा उसकी फाइल जो साइज है वो अंडर the hundred के बी यहाँ पे होनी चाहिए। इसके बाद में गाइस आपको एक ट्रेड नेम चूज करना पड़ेगा। अल्टीमेटली आपको अपना बिजनेस का एक नेम रखना पड़ेगा। एग्जाम्पल के लिए जैसे कि मान लीजिए एक्स वाई जेड सॉल्यूशन हो गया, या जो भी आपका मनपसंद नाम है वो आप रख सकते हो। यहाँ पे ऐसे ट्रेडमार्क वगैरह की चिंता करने की जरूरत नहीं है, आप कोई भी नाम यहाँ पे रख सकते हो, ऐसा नहीं है कि आपका नाम यहाँ पे रिजेक्ट वगैरह हो जाएगा। बाकी मेरी सजेशन यही रहेगी, हमेशा आपको एक यूनिक नाम यहाँ पे चूज आउट करना चाहिए। यहाँ पे गाइस आपको मेन जो प्रूफ चाहिए होगा वो अपने बिजनेस के एड्रेस प्रूफ का चाहिए होगा। जी हाँ, जिसके अंदर आप अपने घर का भी जो है यहाँ पे जो एड्रेस प्रूफ वगैरह दे सकते हैं, जैसे कि उसके अंदर आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल की कॉपी हो गई, साथ में नो ऑब्जेक्शन का सर्टिफिकेट हो गया जो कि एक कंसर्न लेटर माना जा सकता है। और इसके ऊपर हमारा एक पूरा सेपरेट वीडियो ऑलरेडी बना हुआ है जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। और ध्यान रखिएगा ये एनओसी आपकी स्टैम्प पेपर के ऊपर होनी चाहिए। अगर आपके पास में रेंट एग्रीमेंट है तो बहुत अच्छी बात है, रेंट एग्रीमेंट भी इसके अंदर काम कर जाएगा। साथ में आपका नेचर ऑफ the business हो गया, जिसके अंदर आपको एक एचएसएन कोड या एसएससी कोड यहाँ पे चूज आउट करना पड़ता है, मतलब प्रोडक्ट बेस है या फिर सर्विस बेस है, उसके अकॉर्डिंग आपको कोड चूज आउट करने पड़ते हैं। इसके अलावा एक मोबाइल नंबर हो गया और एक सिंपली तरीके से ईमेल आईडी हो गई। तो चलिए गाइस यहाँ पे मैं आपको लाइव ले चलता हूँ। तो ये हमारा जीएसटी पोर्टल की वेबसाइट, ये लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर जीएसटी की वेबसाइट के ऊपर आने के बाद यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन टैब के अंदर न्यू रजिस्ट्रेशन का टैब सिंपली तरीके से सेलेक्ट करना है। अब गाइस इसके अंदर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं, तो सिंपली तरीके से आपको I am tax payer का ऑप्शन यहाँ पे सेलेक्ट करना है। उसके बाद में जो भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं वो आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद में सिंपली तरीके से आपको अपनी डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करनी है। उसके बाद में गाइस यहाँ पे पूछेगा legal name of the business. ध्यान रखिएगा अगर आप एज ए प्रोप्राइटर है तो आपका यहाँ पे पर्सनल नेम आएगा, क्योंकि प्रोप्राइटर के केस में कोई भी separate PAN card number issue नहीं होता है और ये एग्जैक्टली आपके पैन कार्ड के नंबर के साथ में मैच होना चाहिए। यानी आपके पैन कार्ड के अंदर जो चीज़ भी लिखी हुई है, जैसे भी आपका नेम लिखा हुआ है, फर्स्ट नेम लास्ट नेम, उसी तरीके से यहाँ पे आपको सिंपली तरीके से इंसर्ट करना है। उसके बाद में गाइस सिंपली यहाँ पे आपको अपना पैन नंबर डालना है। उसके बाद में सिंपली यहाँ पे आपको अपना ईमेल एड्रेस डालना है, अपना मोबाइल नंबर डालना है और सिंपली कैप्चा कोड डाल के सिंपली आपको प्रोसीड कराना है। तो जैसे गाइस आप प्रोसीड करेंगे तो यहाँ पे सिंपली तरीके से एक आपका टेम्परेरी रेफरेंस नंबर सिंपली तरीके से जनरेट हो जाता है और ये टेम्परेरी रेफरेंस नंबर आपको ईमेल आईडी के ऊपर भी सिंपली तरीके से मिल जाता है। अब गाइस आपको कुछ नहीं करना, सिंपली प्रोसीड बटन के ऊपर क्लिक करना है। तो अल्टीमेटली जिस टैब के ऊपर हम लोगों ने छोड़ा था यानी रजिस्ट्रेशन में जाकर न्यू रजिस्ट्रेशन, उसी के अंदर आपको टेम्परेरी रेफरेंस नंबर का सेकंड वाला टैब मिल जाएगा।
अब यहाँ पे आपका जो टेम्परेरी रेफरेंस नंबर है जो हम लोगों ने कॉपी किया हुआ है ऑलरेडी, वो सिंपली तरीके से यहाँ पे आपको डालना है। तो गाइस वापस एक ओटीपी आपकी रजिस्टर ईमेल आईडी के ऊपर जाएगा, तो वो सिंपली डालकर आपको वेरीफाई कराना है। तो गाइस जैसे आप प्रोसीड करेंगे तो आप सिंपली पोर्टल के अंदर यहाँ पे लॉगिन हो जाते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं माई सेव एप्लीकेशन के अंदर आपको applicant for the new registration का यहाँ पे आपको फॉर्म दिखाई दे रहा होगा। तो यहाँ पे गाइस सिंपली आपको कुछ कर नहीं करना, यहाँ पे आपका एक्शन का बटन दिया हुआ है, तो यहाँ पे सिंपली आपको एडिट करना है। और ध्यान रखिएगा अगर आप एडिट वगैरह नहीं करते या एप्लीकेशन सबमिट नहीं करते हैं या ड्राफ्ट के अंदर ही आपकी पड़ी रहती है तो उसकी एक एक्सपायरी डेट भी होती है जो यहाँ पे आपकी सिंपली तरीके से लिखी हुई होती है। अब गाइस जैसे यहाँ पे आप एडिट करेंगे तो सिंपली तरीके से आपका जीएसटी का पूरा एप्लीकेशन का फॉर्म खुल जाता है। अब इसको वन बाय वन करके सारे टैब्स को हमें सिंपली तरीके से कंफर्म करना है। तो देखिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं डिटेल्स ऑफ your business के साथ में। तो जैसे मैंने बताया था कि आप प्रोप्राइटर है तो लीगल नेम ऑफ the जो बिजनेस होगा वो आपका पर्सनल नेम ही माना जाएगा और सिंपली तरीके से यहाँ पे आपका पैन कार्ड नंबर आ जाता है। अब गाइस यहाँ पे आपसे पूछा जाता है ट्रेड नेम। जी हाँ, तो ट्रेड नेम गाइस आपके बिजनेस का अल्टीमेटली नेम है, तो जो भी आप नाम रखना चाहते हैं वो सिंपली तरीके से आप यहाँ पे रख सकते हैं। इसके बाद में गाइस आपसे कॉन्स्टिट्यूशन पूछेगा, तो अल्टीमेटली हम लोग एक Proprietorship फर्म का रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको Proprietorship यहाँ पे सिंपली तरीके से सेलेक्ट करना है। साथ में गाइस यहाँ पे आपको एक एडिशनल ट्रेड नेम का भी ऑप्शन देता है, तो अगर आप मान लीजिए एक ही बिजनेस को अगर आप तीन चार नाम से चलाना चाहते हैं तो आप एडिशनल ट्रेड नेम भी यहाँ पे डाल सकते हैं, वरना जनरली ये होता है कि आप सिंपली अपना एक ट्रेड नेम सेलेक्ट कीजिए और उसी के अंडर में मल्टीपल ब्रांड्स को आप यहाँ पे रन कर सकते हैं। उसके बाद में गाइस नीचे सिंपली तरीके से आपके डिस्ट्रिक्ट आ जाती है, फिर उसके बाद में नीचे आपको कंपोजिशन और यहाँ पे कैजुअल टैक्स, टैक्सेबल पर्सन के ऑप्शन मिलेंगे, तो इसको आपको कोई भी छेड़छाड़ इसके अंदर नहीं करनी है। अब गाइस ये पूछेगा आपसे रीजन क्यों रजिस्ट्रेशन आप यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हैं, तो नॉर्मली यहाँ पे आपको कई सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। अगर आप मान लीजिए थ्रेशोल्ड लिमिट क्रॉस कर चुके हैं, यहाँ पे सबसे जो बेस्ट ऑप्शन है वो है वॉलंटरी बेस का, तो यहाँ पे सिंपली तरीके से आपको वॉलंटरी बेसिस के ऊपर क्लिक करना है और date of commencement of the business, यानी जब से आपने बिजनेस की शुरुआत की है वो सिंपली तरीके से यहाँ पे आपको डेट डालनी है। यहाँ पे गाइस कोई भी आप फ्यूचर डेट जो है यहाँ पे नहीं डाल सकते, तो या तो आप पास की डेट सेलेक्ट कीजिए या फिर आप करंट डेट यहाँ पे सिंपली तरीके से सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद में गाइस यहाँ पे पूछेगा इंडिकेट एग्जिस्टिंग रजिस्ट्रेशन। जी हाँ, तो देखिए Proprietorship का कोई भी सेपरेटली रजिस्ट्रेशन नहीं होता है, लेकिन कई लोग जैसे उद्यम सर्टिफिकेट या फिर एमएसएमई सर्टिफिकेट लेके अप्लाई करके रखते हैं या फिर शॉप एक्ट लाइसेंस वगैरह हो गया, तो अगर आपके पास में ऐसे कोई सर्टिफिकेट है तो उसके यहाँ पे आप रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह अपलोड कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए अगर आपके पास में एमएसएमई वगैरह है तो यहाँ पे सिंपली आप अदर्स वाले ऑप्शन के अंदर जाइए, यहाँ पे आप अपना एमएसएमई डालिए, अपना उद्यम नंबर डाल सकते हैं और डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन वगैरह डाल सकते हैं। इसी तरह से अगर आपके पास में शॉप एक्ट लाइसेंस वगैरह है तो यहाँ पे आपको कई सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा गाइस यहाँ पे आपको नीचे डॉक्यूमेंट अपलोड का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो ऊपर जो आप रजिस्ट्रेशन नंबर डाल रहे हैं उसी का आप एज ए प्रूफ यहाँ पे डाल सकते हैं कि जैसे कि एमएसएमई का सर्टिफिकेट हो गया या फिर शॉप एक्ट लाइसेंस हो गया, और ये चीज यहाँ पे कंपलसरी नहीं है, अगर आपके पास में है तभी डालिएगा, वरना कोई दिक्कत वाली बात। तो गाइस इस तरह से हमारा जो फर्स्ट टैब है वो यहाँ पे कंफर्म हो चुका है। सेकंड टैब आता है हमारा प्रमोटर्स का और पार्टनर्स का, तो यहाँ पे सिंपली जो भी प्रोप्राइटर है उसकी यहाँ पे पर्सनल डिटेल्स आने वाली है कि उसका नाम क्या है, उसके फादर्स का नेम वगैरह क्या है, उसका कॉन्टैक्ट नंबर हो गया, डेट ऑफ बर्थ हो गई, उसकी ईमेल आईडी वगैरह हो। उसके बाद में गाइस यहाँ पे सिंपली जेंडर हो गया। उसके बाद में गाइस यहाँ पे आपसे पूछेगा डेजिग्नेशन। जी हाँ, तो देखिए proprietorship में जो बेसिकली इंडिविजुअल पर्सन है वो बेसिकली प्रोप्राइटर कहलाता है, तो यहाँ पे आपको मैनुअली जो है प्रोप्राइटर टाइप करना पड़ेगा। उसके बाद में गाइस डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर, तो ये सिर्फ प्राइवेट कंपनी या फिर एलएलपी के केस में या फिर ओपीसी के केस में एप्लीकेबल होता है, तो इसमें आपको कुछ भी फिलअप करने की जरूरत नहीं है। Are you citizen of India, तो इसको यहाँ पे चेक मार्क करके रखिएगा। यहाँ पे सिंपली तरीके से आपका पैन नंबर आ जाएगा। अगर आपके पास में पासपोर्ट है तो वो आप डाल सकते हैं, वरना सिंपली तरीके से आधार नंबर में भी आपको कुछ भी डालने की जरूरत नहीं है। उसके बाद गाइस नीचे आपका रेजिडेंशियल एड्रेस आएगा, तो ये वो एड्रेस है जो कि प्रोप्राइटर का पर्सनल एड्रेस होगा। जी हाँ, ध्यान रखिएगा आपका बिजनेस एड्रेस यहाँ पे डिफरेंट हो सकता है, तो आप यहाँ पे रहते हैं एज ए प्रोप्राइटर, वो आपका यहाँ पे पर्सनल एड्रेस सिंपली तरीके से आपको डालना है, और ये किसी भी स्टेट का हो सकता है, जरूरी नहीं है जिस स्टेट के अंदर आप बिजनेस कर रहे हैं आपको उसी स्टेट का डालना है। उसके बाद में गाइस सिंपली यहाँ पे आपको फोटोग्राफ जो अपलोड करना है, और जैसे मैंने स्टार्टिंग के अंदर बताया था आपकी फाइल की जो साइज है वो अंडर the hundred के बी यहाँ पे सिंपली तरीके से होनी चाहिए। उसके बाद में गाइस यहाँ पे आपसे पूछेगा ऑल्सो ऑथराइज सिग्नेटरी, तो गाइस जो प्रोप्राइटर होता है वो ऑथराइज सिग्नेटरी भी होता है, तो इस बॉक्स को आपको सिंपली चेक करना है, यानी कि यस करना है, और सिंपली तरीके से सेव एंड कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद में गाइस ये आपको थोड़ी सी वार्निंग दे सकता है कि आपकी जो लोकेलिटी है वो आपके पिन कोड के साथ में मैच नहीं कर रही है, तो आपको सिंपली एक तरह से वेरीफाई करना है, वरना इसको आप सिंपली प्रोसीड भी कर सकते हो। उसके बाद में गाइस जो अगला कॉलम होगा वो ऑथराइज सिग्नेटरी होगा, और यहाँ पे आप देखेंगे ऑलरेडी सारी डिटेल्स यहाँ पे आपको प्रीफिल्ड मिलने वाली है, क्योंकि आपने प्रोप्राइटर को यहाँ पे ऑथराइज सिग्नेटरी बना दिया है। तो आपको कुछ नहीं करना, यहाँ पे सिंपली आपको प्राइमरी जो ऑथराइज सिग्नेटरी है उसके ऊपर आपको चेकबॉक्स करना है और कोई भी डिटेल्स के अंदर आपको छेड़छाड़ नहीं करनी है। इसके बाद में गाइस अगला जो कॉलम होगा वो ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव का होगा, तो ये चीज भी एज ए प्रोप्राइटर के ऊपर एप्लीकेबल नहीं होती है, तो इसको भी आपको स्किप करना है और simply save and continue button के ऊपर क्लिक करना है। गाइस जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो सबसे पहले जो डिटेल्स आपसे मांगी जाएगी principal place of the business, जो कि अल्टीमेटली आपके बिजनेस का यहाँ पे एड्रेस प्रूफ और आपको पूरे बिजनेस का जो है यहाँ पे एड्रेस भी देना पड़ेगा। साथ में ध्यान रखिएगा यहाँ पे लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड ये बेसिकली कोऑर्डिनेट्स होते हैं यहाँ पे मैप्स के, तो आप जो भी एड्रेस डालेंगे उसी के अकॉर्डिंग ये अपने आप कोऑर्डिनेट्स यहाँ पे जो है सेट होंगे। गाइस हमारे यहाँ पे लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड अपने आप आगे जैसे हम लोग एड्रेस डालेंगे, बाकी आप यहाँ पे जो है मार्क भी लगा सकते हैं, जैसे हम लोग गूगल मैप के अंदर लगाते हैं, तो एग्जैक्टली आपकी जहाँ पे भी लोकेशन होगी उस बिजनेस प्लेस की वो सिंपली तरीके से आप इसको ड्रैग भी कर सकते हैं। उसके बाद में गाइस यहाँ पे आपका स्टेट का जुडिशन वार्ड नंबर पूछेगा, तो ये आप जो एप्लीकेशन सबमिट कर रहे हैं वो उसी वार्ड नंबर के ऑफिस को यहाँ पे जाने वाली है। जी हाँ, तो इस वार्ड नंबर को आपको ध्यान से सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे आपके एड्रेस के ऊपर जो भी वार्ड एप्लीकेबल होता है वो सिंपली तरीके से यहाँ पे आपको उस एओ कोड को सेलेक्ट करना पड़ेगा। इसी तरह गाइस यहाँ पे आपके सेंटर की भी जुरिडिक्शन आती है, तो यहाँ पे सिंपली तरीके से आपको अपनी लोकेशन के अकॉर्डिंग यहाँ पे सेलेक्ट करना है और जो भी डिवीजन और रेंज आपके ऊपर एप्लीकेबल होती है वो सिंपली तरीके से यहाँ पे आपको सेलेक्ट करनी है। उसके बाद में गाइस कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन में सिंपली आपके बिजनेस का फोन नंबर आ जाएगा, या आपका पर्सनल फोन नंबर भी हो सकता है और पर्सनल ईमेल आईडी भी हो सकती है, तो उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसके अलावा गाइस यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना पड़ेगा, तो ऊपर हम लोगों ने जो एड्रेस डालना है उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। जैसे कि अगर मान लीजिए आपके पास में स्टैम्प पेपर के ऊपर एनओसी वगैरह, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट वगैरह, जिसको हम लोग कंसेंट लेटर भी बोलते हैं, तो वो आपको सिंपली यहाँ पे अपलोड करना है। इसके अलावा गाइस यहाँ पे आपको मल्टीपल डॉक्यूमेंट अपलोड करने का ऑप्शन मिलता है, जैसे कि एनओसी के साथ में अगर आपके पास में इलेक्ट्रिसिटी बिल की कॉपी है तो वो भी आप अपलोड कर सकते हैं, इसके अलावा गाइस अगर आपके पास में लीगल कोई ऑनरशिप डॉक्यूमेंट्स है, प्रॉपर्टी टैक्स की रिसिप्ट है, तो यहाँ पे आप मल्टीपल डॉक्यूमेंट्स अपलोड कीजिएगा। उसके बाद में गाइस यहाँ पे आपसे पूछेगा कि nature of the business activity आपकी क्या रहेगी, जो आपने ऊपर प्रेमाइस जो है यहाँ पे मेंशन की है। तो सिंपली तरीके से अगर आपका रिटेल का बिजनेस है तो वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, होलसेल का है तो वो भी ऑप्शन दिया हुआ है, प्लस कोई फैक्ट्री अगर मैन्युफैक्चरिंग है तो वो ऑप्शन भी यहाँ पे आपको दिया हुआ है। साथ में गाइस यहाँ पे अगर आप additional place of the business यहाँ पे डालना चाहते हैं, यानी कि अगर आप आपकी मल्टीपल फैक्ट्रीज वगैरह है उसका भी एड्रेस अगर आप डालना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस का भी ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। अब गाइस कुछ नहीं करना, आपको सिंपली कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सिंपली आपके गुड्स और सर्विसेज वाले टैब के अंदर आ जाते हैं। जो भी आपका नेचर ऑफ the business होगा, मान लीजिए अगर आप एक सर्विस बेस्ड बिजनेस चलाना चाहते हैं तो यहाँ पे गाइस आप दो से तीन वर्ड्स लिखेंगे। जैसे कि मान लीजिए मैं चाहता हूँ कि लीगल सर्विस का मुझे आ, पता चले, तो जैसे यहाँ पे मैं लीगल डालूंगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं उसके जितने भी एस एस सी कोड्स वगैरह होंगे वो यहाँ पे सारे मेरे स्क्रीन के सामने आ जाएंगे। तो ऐसे आप अपने गुड्स के और सर्विसेज के कोड्स वगैरह यहाँ पे डाल सकते हैं, जिस भी टाइप का आपका बिजनेस है। उसके बाद में गाइस नेक्स्ट स्टेट में आपसे स्टेट स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन पूछेगा और ये डिपेंड करता है कि आप कौन से स्टेट के अंदर यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं। अगर मैं जनरली बात करूं तो महाराष्ट्र के अंदर यहाँ पे आपसे इलेक्ट्रिसिटी बिल का जो है यहाँ पे लाइसेंस नंबर, जो भी आपका रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह होता है वो आपसे मांगा जाता है। लेकिन बाकी अगर मैं अदर स्टेट्स की बात करूं, अगर आपके पास में प्रोफेशनल टैक्स वगैरह है तो वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं, वरना इसको सिंपली आप यहाँ पे ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। ये बेसिकली आपका ऑप्शनल रहता है। उसके बाद गाइस लास्ट स्टेप में ये आपसे आधार ऑथेंटिकेशन कराएगा। तो देखिए अगर आपका मोबाइल नंबर जो आपने सिंपली आधार नंबर से लिंक है तो यह आपको आधार ऑथेंटिकेशन यहाँ पे करना चाहिए, वरना उस केस में जो है आपकी ऑफलाइन भी जो है यहाँ पे वेरिफिकेशन वगैरह हो सकती है ऑफिसर के थ्रू। तो अगर आपका आधार और ऑथेंटिकेशन है तो आपकी एप्लीकेशन एकदम यहाँ पे स्मूथ वगैरह जाने वाली है। तो यहाँ पे आप उसको हमेशा आपको यस रखना है और नीचे आपको डिटेल्स वगैरह मिल जाएगी जो भी प्रोपराइटर होगा उसकी। अब गाइस लास्ट के अंदर कुछ नहीं करना, आपको सिंपली वेरिफिकेशन करना है, यानी आपको यहाँ पे चेक बॉक्स के ऊपर क्लिक करना है, आपको सिंपली ऑथोराइज सिग्नेटरी को सिलेक्ट करना है, आपको सिंपली अपना प्लेस डालना है। तो गाइस जैसे आपकी एप्लीकेशन यहाँ पे सबमिट हो जाएगी इस टाइप का आपको मैसेज यहाँ पे सक्सेस का देखने लग जाएगा। लेकिन ध्यान रखिएगा आपको अभी आधार ऑथेंटिकेशन को जो यहाँ पे वेरिफिकेशन सक्सेसफुल करवाना पड़ेगा। तो गाइस जैसे आप अपनी ईमेल आईडी चेक करेंगे तो उसके अंदर आपको एक ईमेल मिलेगा hyperlink for the authentication of the Aadhaar of the applicant. जी हाँ, और इसके अंदर सिंपली तरीके से आपको एक लिंक मिलने वाली है जो कि पंद्रह दिन के लिए यहाँ पे वैलिड रहती है। तो यहाँ पे आपको अपना आधार जो है यहाँ पे वेरीफाई कराना पड़ेगा। जैसे यहाँ पे आप इस लिंक के ऊपर क्लिक करते हैं यहाँ पे आपका ई के वाई सी का ऑप्शन आता है। यहाँ पे ऊपर आपको अपना टी आर एन नंबर दिखेगा। यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे इन सभी चेक बॉक्स के ऊपर आपको सिंपली तरीके से क्लिक करना है और यहाँ पे सिंपली आपको अपना आधार नंबर डालना है। उसके बाद में गाइस सिंपली तरीके से एक आपका ओटीपी आएगा आपके आधार लिंक नंबर के ऊपर और यहाँ पे आपका ई के वाई सी का ऑथेंटिकेशन सक्सेसफुल हो जाता है। उसके बाद में गाइस आपको थोड़ी देर यहाँ पे वेट करना पड़ेगा। विद इन दो फोर टू फाइव आवर्स के अंदर आपको एक और ईमेल आएगा जिसके अंदर आपको लिखा हुआ आएगा intimation of the A R N generated. जी हाँ, तो यहाँ पे सिंपली तरीके से आपको अपना ए आर एन नंबर मिल जाता है। अल्टीमेटली ये ट्रैकिंग कोड है जिससे आप अपने एप्लीकेशन का स्टेटस वगैरह ट्रैक कर सकते हैं। और गाइस इसको ट्रैक करना भी काफी ज्यादा आसान है। आपको जीएसटी पोर्टल के ऊपर जाना है, यहाँ पे आपको सर्विस के अंदर ही रजिस्ट्रेशन के अंदर ही ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस का यहाँ पे सिंपली तरीके से टैब मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको अपना सिंपली एआरएन नंबर डालना है, कैप्चा कोड डालना है। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे सिंपली तरीके से आपको अपना स्टेटस यहाँ पे सिंपली जो है दिखाने वाला है, जो भी राइट now दिखा रहा है पेंडिंग फॉर the processing. अब देखिए गाइस इसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट स्टेटस होते हैं, वो भी मैं आप लोगों को समझाना चाहूंगा। अगर पेंडिंग फॉर the processing दिखा रहा है इसका मतलब है अभी राइट now अभी एप्लीकेशन आपने फाइल की है और टैक्स ऑफिसर के पार्ट के ऊपर वो पेंडिंग है। अगर पेंडिंग फॉर the clarification दिखा रहा है इसका मतलब है कि ऑफिसर ने आपकी एप्लीकेशन के अगेंस्ट में एक नोटिस यहाँ पे जारी किया है, उसका विद इन the seven days आपको उसके जो है जवाब वगैरह देना पड़ेगा पोर्टल के ऊपर लॉगिन करके। उसका जवाब वगैरह कैसे दिया जाता है उसके ऊपर मैं एक सेपरेट वीडियो वगैरह बना दूंगा। अगर clarification file pending for the order लिखा हुआ है इसका मतलब है उसका जवाब आपने दे दिया है नोटिस का, लेकिन वो टैक्स ऑफिसर के पार्ट के ऊपर पेंडिंग है कि उसको वो अप्रूव करता है या फिर रिजेक्ट करता है। अगर let suppose approve का स्टेटस है तो इसका मतलब है आपकी एप्लीकेशन अप्रूव हो चुकी है और एक रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड आपको सिंपली तरीके से ईमेल किया जा चुका है। रिजेक्शन का मतलब है कि वो एप्लीकेशन जो है ऑफिसर ने रिजेक्ट कर दी है। विड्रॉल का मतलब है कि वो एप्लीकेशन आपने खुद ने यहाँ पे विड्रॉल कर ली है। गाइस जैसे आपकी जीएसटी एप्लीकेशन यहाँ पे अप्रूव होती है आपको इस टाइप का एक और ईमेल आएगा welcome to the GST family, जिसके अंदर आपका जीएसटी नंबर लिखा होगा और आपकी लॉगिन डिटेल्स यानी कि आपका यूजर नेम और सिंपली तरीके से आपका पासवर्ड लिखा होगा। और गाइस पोर्टल के ऊपर जाकर इस यूजर नेम और पासवर्ड को आप कभी भी यहाँ पे चेंज भी कर सकते हैं। गाइस मैं आप लोगों को कुछ चीजें बताना चाहूंगा जो आपको यहाँ पे जो है ध्यान रखनी है। जैसे आपका जीएसटी का रजिस्ट्रेशन हो जाता है, पहली चीज अपनी यूजर आईडी और पासवर्ड को जरूर जनरेट कर लीजिएगा अपनी कस्टमाइज अकॉर्डिंग, जैसे आपका जीएसटी नंबर इश्यू हो जाता है। साथ में अगर आपने करंट अकाउंट अभी तक नहीं खुलवाया है तो जैसे आपका जीएसटी आपको मिल जाता है आप करंट अकाउंट खुलवाते तो जीएसटी पोर्टल के अंदर आपके करंट अकाउंट की भी डिटेल्स आप अपडेट कर दीजिएगा। साथ में गाइस आपको जो है क्वार्टरली फाइलिंग करनी है, मंथली फाइलिंग करनी है, तो उसका भी आपको ऑप्ट इन करना पड़ता है, तो वो भी यहाँ पे जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। तो गाइस अब आप लोगों को यहाँ पे समझ में आ गया होगा कि स्टेप बाय स्टेप कैसे आपको अपनी Proprietorship Firm का जीएसटी नंबर निकालना है। फिर भी गाइस अगर आप लोगों के कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में बताइए। और गाइस अगर MyOnlineCA के अगर आप लविंग सब्सक्राइबर है तो आप लोगों के लिए स्पेशली मैंने, अ, डिस्काउंटेड जो है लिंक दे रखी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर, जहां से आप हमारी GST Registration की सर्विस यहाँ पे अवेल कर सकते हैं। So guys hope you like this video. Thank you guys, thank you very much.